हेलो बच्चो, प्यारे बच्चो, वेलकम तू दी किक फोर किज क्लासेज जंगल का राजा शेर एक समय की बात है, एक घना जंगल था, जिसमें शेर, जिसे जंगल का राजा कहा जाता था, रहता था उसका नाम सिम्बा था, और वह अपनी ताकत और बुद्धिमानी के लिए पूरे जंगल में प्रसिद्ध था लेकिन शेर का दिल भी उतना ही बड़ा था, जितनी उसकी ताकत, वह हमेशा अपनी प्रजा का खयाल रखता था, और उन्हें सुरक्षित रखता था एक दिन जंगल में सूखा पड़ गया, तालाब सूखने लगे और सारे जानवर प्यासे और भूखे हो गए सभी जानवर सिम्बा के पास पहुँचे और उससे मदद की गुहार लगाई उन्होंने कहा, राजा सिम्बा, अगर हमें जल्द ही पानी नहीं मिला तो हम सभी मर जाएंगे, कृप्या हमारी मदद करें सिम्बा ने अपने सैनिकों और मित्रों को बुलाया और जंगल में हर तरफ खोज शुरू करवाई लेकिन कई दिनों तक ढूणने के बाद भी कहीं पानी नहीं मिला सिम्बा परिशान हो गया और सोचने लगा अगर मैं अपने प्रजा की मदद नहीं कर पाया तो मैं कैसा राजा हूँ तब ही उसे एक बूढ़े हाथी की याद आई, जो जंगल के सबसे पुराने हिस्से में रहता था वह ज्यान और अनुभव से भरा हुआ था सिम्बा उसके पास गया और अपनी समस्या बताई बूढ़े हाथी ने कहा राजा सिम्बा, जंगल में एक जगह है जहां पानी का एक पुराना स्रोध छिपा हुआ है लेकिन वहां तक पहुँचना बहुत मुश्किल है क्या आप तयार है? सिम्बा ने बिना हिचकिचाय कहा हाँ, अगर मुझे अपने जानवरों की जान बचाने के लिए कुछ भी करना पड़े तो मैं तयार हूँ बूढ़े हाथी ने उसे उस जगह का रास्ता दिखाया जो एक गहरी घाटी के पास था सिम्बा ने अपनी सारी ताकत लगाई और उस खतरनाग घाटी को पार किया आखिरकार वह उस पुराने स्रोत तक पहुँच गया, जहां साफ और ठंडा पानी था वह खुशी से भर गया और तुरंत अपने साथियों को बुलाकर वहाँ पानी लाने का इंतजाम किया लेकिन असली ताकत आप सभी में है, जब हम सब मिलकर किसी समस्या का सामना करते हैं, तो हम हमेशा जीतते हैं कहानी की सीख, एक सच्चा नेता वही होता है, जो अपने लोगों की भलाई के लिए अपनी ताकत और बुद्धिमानी का इस्तिमाल करता है, और सबसे बड़ी ताकत एकता में होती है